हेलो एवरीवन, तो आज हम रिएक्शंस ऑफ Haloarenes से स्टार्ट करेंगे। बिफोर दैट लेक्चर नंबर 7 तक हमने रिएक्शंस ऑफ Haloalkanes तक डिस्कशन कर लिया था। तो आज हमें जो स्टार्ट करना है वो है हमारा रिएक्शंस ऑफ Haloarenes. इसमें जो सबसे पहला रिएक्शन है हमारा वो है हमारा nucleophilic aromatic substitution reaction. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है। क्यों होती है मैं आपको बताता हूं। मैंने आपको बताया था कि जो हेलो Haloarenes होती हैं, जो बेंजीन ग्रुप से बेंजीन ग्रुप से डायरेक्टली कोई हेलोजन ग्रुप है, लेट्स से दिस इज क्लोरीन, तो इसे हम नेमिंग करेंगे क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन इसका मतलब बेंजीन रिंग पर एक क्लोरो ग्रुप लगा है, ठीक है। ये आपका न्यूक्लियोफाइल से रिएक्शन करता है तो कोई रिएक्शन हो, नहीं होती है, नो रिएक्शन। क्यों नहीं होती है? इसके पीछे तीन चार रीजंस हैं। फर्स्ट रीजन, इस बॉन्ड के बीच में एक डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। वो क्या होता है? मैं आपको जब रेजोनेंस स्ट्रक्चर बताया था इसका, क्लोरोबेंजीन का, ये हमारी क्लोरीन, इसके पास क्या है, लोन पेयर। इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पहले बनाते हैं। ये अपने लोन पेयर इधर डोनेट करेगा और ये पाई बॉन्ड टूट के यहां आ जाएगा। तो फर्स्ट स्ट्रक्चर जो बनेगा वो हमारा कुछ इस तरह से होगा। ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड, इन दोनों के बीच में जब ये लोन पेयर जब डोनेट कर रहा है, मतलब लोन पेयर एक पाई बॉन्ड के फॉर्म में बन रहा है। अब सिंस ये डोनेट किया है तो इसे एक प्लस चार्ज आएगा और दो लोन पेयर रहेंगे। अभी जिस साइड हम एरो दिखाते हैं उस साइड हमारा इलेक्ट्रॉन पेयर जो होता है वो जाता है, मतलब यहां पर इलेक्ट्रॉन पेयर आया वो भी माइनस चार्ज आया। फर्दर अब जब तक ये पूरी रिंग माइनस चार्ज पूरी घूम न जाए पूरी रिंग में, तब तक हम इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते रहेंगे। फर्दर क्या होगा, अब ये पाई बॉन्ड जो है, ये पाई बॉन्ड इस तरह से टूटेगा कि यहां पर पॉजिटिव चार्ज आए। अब मैं आपको बताया कि जिधर से एरो जाएगा उधर माइनस आएगा एंड दूसरे अपोजिट साइड जो है पाई बॉन्ड के उधर पॉजिटिव आएगा। जब यहां पर पॉजिटिव आएगा तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव मिलकर क्या बना लेंगे, डबल बॉन्ड।
तो ये हमारा डबल बॉन्ड था, ये निगेटिव आया यहाँ पर एंड ये निगेटिव और यहाँ पर जो पॉजिटिव आया ये मिलकर डबल बॉन्ड बना लिए, और ये हमारा एज इट इज सेम रहा प्लस। फर्दर अब यह एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में क्या होगा, ये पाई बॉन्ड इधर टूटे, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहाँ पर निगेटिव, ये पॉजिटिव निगेटिव मिलकर अगेन डबल बॉन्ड बना लेंगे। ये हो गया हमारा डबल बॉन्ड। यहाँ पर फर्दर आया माइनस चार्ज और ये आया हमारा डबल बॉन्ड सी एल प्लस। अब क्या होगा, अब ये होगा कि जब ये lone pair again pi bond में कन्वर्ट होगा तो ये बॉन्ड टूट के अगेन क्लोरीन के पास चला जाएगा। तो जिस वजह से क्लोरीन के पास पॉजिटिव चार्ज आया था, अगेन उसका लोन पेयर उसके पास चला गया, तो इसकी क्या होगी, ये पॉजिटिव चार्ज भी हट जाएगा। क्योंकि अगर आप ऐसे भी देख सकते हैं कि ये पाई बॉन्ड जब टूटेगा तो इस पे माइनस चार्ज आएगा, तो प्लस और माइनस दोनों मिलके काउंटर बैलेंस कर लेंगे एक दूसरे को, और यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज आएगा पॉजिटिव निगेटिव बॉन्ड बन जाएगा। तो कुछ इस तरह से हमारा अगेन क्लोरोबेंजीन फॉर्म होगा। अब बात इंपॉर्टेंट नोट करने वाले क्या है, बात इंपॉर्टेंट नोट करने वाले ये है कि जब भी हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं ये, तो हर एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में जो ये बेंजीन रिंग थी और जो क्लोरीन था उनके बीच में क्या था, डबल बॉन्ड। और ये जो एरोमेटिक रिंग्स होती हैं वो हमेशा रेजोनेंस शो करती रहती हैं। इसका मतलब होता है कि इनके बीच में एरोमेटिक एंड क्लोरीन के बीच में हमेशा क्या होता है, डबल बॉन्ड कैरेक्टर प्रेजेंट होता है, डबल बॉन्ड कैरेक्टर प्रेजेंट होता है। ऑल्दो ये हंड्रेड परसेंट नहीं होता, ये हंड्रेड परसेंट डबल बॉन्ड नहीं होता, हंड्रेड परसेंट होता तो ये हमेशा हम इस तरह से शो करते हैं। ये पार्शियल डबल बॉन्ड होता है जो हमें दिखाई तो नहीं देता, but due to presence of resonance इसमें प्रेजेंट होता है। And since double bond character है तो उस डबल बॉन्ड कैरेक्टर को तोड़ने के लिए हमें ज्यादा एनर्जी देनी होती है। अब ज्यादा एनर्जी देना है तो फिर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं हो पाएगा। इसीलिए इन जनरल क्या होता है कि न्यूक्लियोफाइल अगर आप नॉर्मल Haloarene से रिएक्शन कराएं किसी भी एक Haloarene से, आप यहाँ पर फ्लोरोबेंजीन भी ले सकते थे, ब्रोमोबेंजीन भी ले सकते थे, और आप डायरेक्ट सोचें कि जैसे हम Haloalkanes के केस में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करा देते थे, इन दिस केस भी हो जाए तो ये पॉसिबल नहीं होता है। ये तो फर्स्ट रीजन हुआ डबल बॉन्ड कैरेक्टर।
आपके NCERT में और भी दो तीन रीजंस गिवन है, मैं उनको भी डिस्कस कर लेता हूं। दूसरा रीजन आप ये भी देख सकते हैं कि Haloalkanes एंड Haloarenes के केस में क्या डिफरेंस है। ये क्लोरीन, ये डबल बॉन्ड्स, ठीक। और हम यहाँ पर कोई Haloalkanes का ऑप्शन ले लेते हैं, लेट से ये C H three C L and hydrogen. अब आप बताइए यहां पर कितने sigma bonds, one two three four, four sigma bonds. इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, एस पी थ्री। अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है मतलब इसका क्या ट्वेंटी फाइव परसेंट एस कैरेक्टर है इसमें, ट्वेंटी फाइव परसेंट क्या है, एस कैरेक्टर है। और अब इस केस में निकालें तो एक सिग्मा है, ये तो डबल बॉन्ड्स हैं, तो एक सिग्मा एक पाई होगा और एक यहां पर सिग्मा है, मतलब इस कार्बन के लिए कितने सिग्मा बॉन्ड्स है, तीन सिग्मा बॉन्ड्स है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा, एक एस का दो पी का, इसका एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होगा। और परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर जब हम निकालेंगे तो ये थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री परसेंट आएगा परसेंट एस कैरेक्टर। अब जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है, आपको पता होगा केमिकल बॉन्डिंग में आपने पढ़ रखा है कि बॉन्ड स्ट्रेंथ जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर के। मतलब जिस बॉन्ड में परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर सबसे ज्यादा होगा उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ भी सबसे ज्यादा होगी। तो ये एग्जैक्टली सेम कंक्लूजन निकलेगा जो मैंने आपको ऊपर समझाया कि इसमें क्या है, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा है क्योंकि इसके पास क्या है, परसेंटेज ऑफ एस कैरेक्टर ज्यादा है, and percentage of S character ज्यादा है तो इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा है, इसीलिए ये general nucleophilic substitution reaction show नहीं करते। अगर हम इस केस में बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड है, पाई बॉन्ड नहीं है। पाई बॉन्ड नहीं है तो हमें सिर्फ एक सिग्मा बॉन्ड ही तोड़ना है। तो ये जो है हमारा, अगर न्यूक्लियोफाइल अगर हम इसमें ऐड करें तो ये हमारा nucleophilic substitution reaction शो करता है और यहां पर न्यूक्लियोफाइल ऐड हो जाएगा प्लस सी एल माइनस हमारा लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा।
अब आइए देखते हैं, डिस्कस करते हैं कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें nucleophilic aromatic substitution S N A R possible हो पाता है। तो आप एक पॉइंट लिख सकते हैं कि जनरली एक थ्योरेटिकल पॉइंट आपको काम आएगा। Generally aromatic nucleophilic substitution, that is nucleophilic aromatic substitution reaction do not takes place. आप इस कंडीशन लिख सकते हैं कि generally aromatic compounds, aromatic compounds in bracket आप Haloarenes भी लिख सकते हैं, do not show nucleophilic substitution reaction. Generally aromatic compounds, that is haloarenes, do not show nucleophilic substitution reaction. तब बात होती है कि तब ये reaction होती कब है? If any strong electron withdrawing group, strong electron withdrawing group, ये EWG है, इसे हम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, विड्रॉइंग का मतलब क्या होता है? निकालना, विड्रॉइंग ग्रुप मतलब ये जो ग्रुप्स होंगे वो इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेंगे? विड्रॉ करेंगे, इलेक्ट्रॉन क्लाउड को निकालेंगे। Is present at ortho and, ortho and भी लिख सकते हैं और भी लिख सकते हैं, ऑर्थो और para position with respect to the leaving group. जो हमारा लिविंग ग्रुप की तरह एक्ट करेगा उसके रिस्पेक्ट में एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, हम उन्हें अभी डिस्कस करेंगे। तो कोई भी strong electron group, electron withdrawing group अगर ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे प्रेजेंट हैं तो वो उस बेंजीन रिंग की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को डिक्रीज करेंगे। मतलब उसके बेंजीन रिंग की जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है उसको डिक्रीज करके उसको अनस्टेबल बनाएंगे, जिससे कि वो रिएक्शन जो न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सिस्टम नहीं हो पा रहा था एस एन ए आर, वो पॉसिबल हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, हम एक बेंजीन रिंग लिए, यहां पर हमने लगा फ्लोरीन, इसके पैरा पोजीशन पर मैंने एक NO2 ग्रुप लगा दिया। ये मैंने आपको डिस्कस किया था कि किसी भी सब्स्टिट्यूएंट के ठीक एंटी मतलब जस्ट अपोजिट साइड जो होते हैं वो पैरा पोजीशन होता है। इसी सब्स्टिट्यूएंट के जो एडजेसेंट कार्बन होते हैं वो ऑर्थो होते हैं एंड फर्दर नेक्स्ट एडजेसेंट जो होते हैं अगले वो मेटा होते हैं। मतलब एक बेंजीन रिंग में एक सब्स्टिट्यूएंट के अकॉर्डिंग दो ऑर्थो, दो मेटा एंड एक पैरा पोजीशन होता है। अब ये हुआ हमारा नाइट्रो ग्रुप, हमने लगा दिया पैरा पोजीशन पर। अब अगर हम न्यूक्लियोफाइल कोई लाएं, ये OH माइनस हो सकता है, कोई भी न्यूक्लियोफाइल हो सकता है, तो ये न्यूक्लियोफाइल जो है इस फ्लोरीन को सब्स्टिट्यूट कर देगा, OH आ जाएगा और NO2 हमारा एज इट इज सेम रहेगा। NO2 का काम क्या है? NO2 का काम है इस बेंजीन रिंग को डीएक्टिवेट करना, मतलब इसकी बेंजीन रिंग की जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है उसको डिक्रीज करना, जिससे कि ये जो है इसकी स्टेबिलिटी जो है वो गेन ना हो पाए। ये F माइनस हमारा लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा। अब कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर प्रेजेंट हो। ये तो होगी पैरा पोजीशन, एक ऑर्थो पोजीशन भी देख लेते हैं। ये हो गया हमारा फ्लोरीन, हम ऑर्थो पोजीशन पे एक NO2 ग्रुप लगा देते हैं। फर्दर हम OH माइनस से रिएक्शन करा दें तो F क्या होगा, सब्स्टिट्यूट हो जाएगा।
O H, N O two हमारा एज इट इज सेम रहेगा, प्लस एफ माइनस हमारा लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा। बट अगर ये NO2 मेटा पोजीशन पर हो, अगर ये NO2 मेटा पोजीशन पर हो और हम न्यूक्लियोफाइल से रिएक्शन कराएँ तो हमें तो लगेगा कि रिएक्शन हो रही है, बट एक्चुअल में नो रिएक्शन, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है NO2, अभी मैं एक ऑर्डर भी लिखवाऊंगा बेसिकली एक जिसमें कि हम जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है उनको एक जगह कर लेंगे ताकि हमें याद करने में आसानी हो कि कौन-कौन से ग्रुप्स इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं जो कि बेंजीन रिंग में प्रेजेंट होने पर एस एन ए आर रिएक्शन को पॉसिबल करा सकते हैं। बिफोर दैट, अगर NO2 ग्रुप मेटा पोजीशन पर है तो इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो strong electron withdrawing group tendency जो है वो लेस हो जाती है। यहां पर ये माइनस आई इफेक्ट शो करता है, एक जो, जो मतलब वीक होता है। और अगर यही इसके ऑर्थो या मेटा पोजीशन पर होता तो ये माइनस एम इफेक्ट शो करता है, जैसे मेसोमेरिक, निगेटिव मेसोमेरिक इफेक्ट जिसे हम बोलते हैं। और ये क्या है, निगेटिव इंडक्टिव इफेक्ट है बेसिकली। तो आप इतना याद रखें कि अगर NO2 ग्रुप मेटा पोजीशन पर है तो रिएक्शन नहीं हो सकती, और अगर ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर है तो S N A R reaction completely होगी without any if and but. अब आइए डिस्कस करते हैं कि जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं, जो स्ट्रॉन्ग ई डब्ल्यू जी ग्रुप्स हैं, वो कौन-कौन से हो सकते हैं। तो फर्स्ट जो आपका NO2 हो सकता है। अगर NO2 ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर है तो ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह काम करेगा। फिर आपका CF3 हो सकता है, CCl नहीं, CCl3 नहीं होगा एक्चुअली, ये थोड़ा डिफरेंट केस हो जाता है आपका। ये NR3 प्लस हो सकता है, फ्लोरीन हो सकती है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होता है, NF3 प्लस हो सकता है। ये आपकी कुछ इंपॉर्टेंट है। एक आपका साइनाइड ग्रुप भी हो सकता है, CN।
अगर ये सारे ग्रुप्स ऑर्थो या पैरा पोजीशन में प्रेजेंट हों तो S N A R reaction possible होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई बेंजीन रिंग है, यहाँ पर क्लोरीन है, इसके ऑर्थो पोजीशन पर हमने एक साइनाइड ग्रुप लगा दिया, तो ये OH माइनस अगर न्यूक्लियोफाइल है तो S N A R reaction show करेगा और जो प्रोडक्ट बनेगा हमारा वो कुछ इस तरह का होगा। बात समझ में आई? तो ये है हमारा S N A R reaction. कुछ रेट के बेसिस पर इसके हम एक दो एग्जांपल्स कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि एक बेंजीन रिंग है, ये क्लोरीन, इसके ऑर्थो पोजीशन पर NO2 ग्रुप है। एक दूसरा जो कंपाउंड है क्लोरीन, इसके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप है। एंड जो थर्ड है उसके दोनों ही ऑर्थो पोजीशन पर क्या है, NO2 ग्रुप है एंड पैरा पोजीशन पर भी NO2 ग्रुप है। मतलब इसमें सिर्फ एक NO2 ग्रुप है, मतलब सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। इसमें दो दो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं और इसमें तीन है। जैसे जैसे नंबरिंग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स की बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ही रिएक्टिविटी जो है टुवर्ड्स SNAR वो भी बढ़ता जाएगा। मतलब rate of SNAR nucleophilic aromatic substitution जो होगी वो सबसे ज्यादा होगी थर्ड के केस में, फिर होगी सेकेंड में, फिर होगी फर्स्ट में। ये होगी हमारी रेट का कंपैरिजन। अब एक और मान लेते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं। एक और एग्जांपल है कि मान लीजिए यहाँ पर क्लोरीन है, इसको ऑर्थो पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप है। एक दूसरा है क्लोरीन, इसके मेटा पोजीशन पर NO2 ग्रुप है। अब इन दोनों में कंपेयर करना है हमको कि किस केस में SNAR का रेट ज्यादा होगा। तो मैंने आपको बताया, कंडीशन आपको पता है। कंडीशन ये है कि किसी भी इसके ऑर्थो पोजीशन या पैरा पोजीशन के पर जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं वो प्रेजेंट होने चाहिए।
इस केस में तो ऑर्थो पोजीशन पर है, बट इस केस में ये मेटा पोजीशन पर है, मतलब इसमें एस एन ए आर नहीं हो पाएगा, बट इसमें होगा। तो रेट किसकी ज्यादा होगी? इसकी ज्यादा होगी। ये हुआ हमारा एस एन ए आर का कंपैरिजन रेट का। ठीक, एक और बड़ा ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, मैं आपको उसको कराता हूं, आप उसमें बताइएगा कि ऐसा हो क्यों रहा है। आप एक बार अपने से करिएगा एंड आफ्टर दैट आप इस सॉल्यूशन को देखिएगा। एक बेंजीन रिंग है, ये एक बेंजीन रिंग है, यहां पर आपको ब्रोमीन गिवन है, यहां पर फ्लोरीन है और यहां पर एक NO2 ग्रुप है। हम इसकी रिएक्शन OH माइनस से करा रहे हैं, तो ये वन इक्विवेलेंट है, मतलब एक ही है। आप वन इक्विवेलेंट कर सकते हैं या वन इक्विवेलेंट न भी लें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आप मुझे बताएं कि ये ब्रोमीन सब्स्टिट्यूट होगा या फ्लोरीन सब्स्टिट्यूट होगा, बताएं। आपको मैं बता दूं कि एस एन ए आर के केस में फ्लोरीन की सब्स्टिट्यूएंट होगी, सब्स्टिट्यूट होगा, ये फ्लोरीन निकल के जाएगा, यहां पर OH आएगा, नॉट ब्रोमीन, ब्रोमीन नहीं आएगा, सब्स्टिट्यूट होगा, OH सब्स्टिट्यूट, सॉरी फ्लोरीन सब्स्टिट्यूट होगा बाय OH माइनस, और NO2 ग्रुप एज इट इज हमारा सेम रहेगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि अगर हम एस एन ए आर के केस में अगर रिएक्टिविटी का ऑर्डर देखें, मान लीजिए ये चार कंपाउंड्स हैं, fluorine, chlorine, bromine and iodine, ये हमारे चार कंपाउंड्स हैं। इनके हर एक पैरा पोजीशन पर सेम ग्रुप है, लेट से दिस इज सी एन, सभी के पैरा पोजीशन पर है, कोई डिफरेंस नहीं है। फर्क बस इतना है कि ये फ्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ये ब्रोमीन है, ये आयोडीन है। हमें इसका रेट का कंपैरिजन करना है कि किसकी रेट ज्यादा होगी टुवर्ड्स एस एन ए आर reaction.
इतना आप ध्यान रखें कि एस एन ए आर के केस में फ्लोरीन की जो है रिएक्टिविटी वो ज्यादा होती है, मतलब रेट किसका ज्यादा होगा, ए का, फिर बी का, फिर सी का, एंड लीस्ट होगा डी का। अगर हम यही, ये Haloarenes के केस में है, अगर हम यही Haloalkanes के केस में जब डिस्कस किए थे तो हमने देखा था कि जो सी एफ बॉन्ड है वहां पर स्ट्रांग होती है और वहां पर जो है ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन एक सी एच थ्री, ये फ्लोरीन, सिमिलरली यहां पर एक C H three C H two and chlorine, C H three C H two bromine and C H three C H two iodine. In case of haloalkanes जो ये हैं, इन केस ऑफ, तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ फ्लोरीन की सबसे ज्यादा होती थी, इसलिए इसकी रिएक्टिविटी सबसे कम होती थी। बस एस एन ए आर के केस में इसका जस्ट अपोजिट है। आप इस बात को ध्यान दें। इसकी एक मैकेनिज्म भी होती है, इसका रीजन कि एक्चुअल में ये होता क्या है, कैसे है, उसके लिए हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसमें हम कार्बन आयन बनाते हैं, कार्बन आयन की स्टेबिलिटी देखते हैं, और कार्बन आयन जो बनता है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ फ्लोरीन की वजह से ज्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए ये सब्स्टिट्यूट होता है instead of chlorine and rest all bromine and iodine. वो हमारे इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हमारे प्रेजेंट टाइम के सिलेबस से वो नहीं है, तो उसके हम आउट ऑफ एक्स्ट्रा जाने की जरूरत हमें नहीं है। मैं आपको बता दिया कि बाय चांस अगर आपको ये भी दिख जाए कि इन चारों में भी अगर रेट कंपैरिजन करने के लिए आ जाए तो आपका रेट कंपैरिजन किस बेसिस पर होगा। बात सही है। तो आइए अब आगे चलते हैं। आगे जब हम बढ़ेंगे तो हमारा एस एन ए आर यहीं पर खत्म होगा, nucleophilic aromatic substitution reaction. और अब जो हमें पढ़ना है वो most important reaction electrophilic substitution reaction पढ़नी है। अब जो हमें पढ़ना है वो है electrophilic substitution reaction. ये reaction आपको बहुत ज्यादा काम आएगा। इसमें क्या होगा, इसमें होगा कि इसमें एक कोई भी एक इलेक्ट्रोफाइल आएगा, मान लीजिए क्लोरीन है, तो ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन मतलब एक इलेक्ट्रोफाइल आएगा। मैंने आपको बता रखा है कि इलेक्ट्रोफाइल किसे कहते हैं। इलेक्ट्रोफाइल आएगा, इसके रिस्पेक्ट में पोजीशंस ऑक्यूपाई करेगा। ऐसा नहीं है कि हम इसको कहीं भी लगा देंगे इलेक्ट्रोफाइल को, नहीं। मैं अभी आपको बताऊंगा कि किस ग्रुप्स में, किन केसेस में ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर लगेंगे एंड किस केसेस में मेटा पोजीशन पर लगेंगे। अगर ये क्लोरीन है तो ये इलेक्ट्रोफाइल या एक ऑर्थो पोजीशन पर लगेगा और दूसरा पैरा पोजीशन पर लगेगा। मतलब ये क्लोरीन है, इसका पैरा पोजीशन क्या होगा, ठीक सामने वाली पोजीशन। ये हमारे दो प्रोडक्ट फॉर्म होंगे बाय electrophilic substitution reaction. आइए देखते हैं कि electrophilic substitution reaction हो कैसे रहा है। एक हाइड्रोजन को ये सब्स्टिट्यूट करेगा इलेक्ट्रोफाइल, ये जो है हमारा एक इलेक्ट्रोफाइल यहां पर लग जाएगा। अब देखते हैं कि ये होता कैसे है। ये हमारी बेंजीन रिंग है प्लस ये इलेक्ट्रोफाइल। ये इलेक्ट्रोफाइल जो है किसी भी एक डबल बॉन्ड पे अटैक करेगा। क्यों? क्योंकि इसके पास क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ये, और ये पाई बॉन्ड है मतलब इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, तो ये इस पे अटैक करेगा, ये पाई बॉन्ड टूट जाएगा कुछ इस तरह से। ये इलेक्ट्रोफाइल यहां पर आ जाएगा, लग जाएगा। अब जब इलेक्ट्रोफाइल लगेगा तो ये प्लस है, मतलब यहां पर माइनस होना चाहिए तब तो ये इलेक्ट्रोफाइल लगेगा। तो अगर यहां पर माइनस हुआ मतलब ये इस पाई बॉन्ड का दो होते हैं, एक आपको माइनस होता है एक प्लस होता है। अगर माइनस यहां पर आया तो प्लस यहां पर आएगा। कार्बोकैटायन बना, कार्बोकैटायन के अगेन क्या हो गई, अब यहां पर एक क्या है, हाइड्रोजन भी है, इस बात को ध्यान दें। अब यहां पर क्या है, कार्बोकैटायन है, अब रेजोनेंस होगा, ये पॉजिटिव चार्ज है, मतलब यहां पर अगर नेगेटिव आएगा तभी यहां पर डबल बॉन्ड होगा। तो जब यहां पर नेगेटिव आएगा तो पॉजिटिव नेगेटिव मिलकर डबल बॉन्ड बना लेंगे। अब यहां पर जब नेगेटिव आया तब यहां पर पॉजिटिव आएगा। फर्दर यहां पर डबल बॉन्ड, यहां पे एक इलेक्ट्रोफाइल है हमारा, एक यहां पर हाइड्रोजन है। अगेन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हम एक बनाते हैं, इसमें क्या होगा, अगेन ये डबल बॉन्ड यहां टूटेगा और यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा।
ये डबल बॉन्ड फॉर्म हुआ। अब ये अगेन नेगेटिव पॉजिटिव मिलकर डबल बॉन्ड बना लेंगे, यहाँ पर positive charge, electrophile and hydrogen. अब क्या होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अब जो ये है ये हाइड्रोजन यहां से निकल जाएगा in form of H plus, इसके भी इलेक्ट्रॉन्स जो है यहीं पे ये खींच लिए जाएंगे, ये यहीं पर, तो यहां पर माइनस चार्ज आएगा और यहां पर प्लस चार्ज आएगा। तो ये H प्लस निकल गया और ये माइनस आया, तो माइनस प्लस मिलकर क्या कर लेंगे, डबल बॉन्ड बना लेंगे। तो ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल आ गया। इस तरह से होता है हमारा electrophilic substitution reaction. ये इसकी मैकेनिज्म है। ये है हमारी electrophilic substitution reaction. अब electrophilic substitution reaction में मुझे हमें बहुत सारे रिएक्शंस पढ़ने हैं। Nitration, nitrosoation, chlorination, bromination, Friedel Craft alkylation, Friedel Craft acylation और भी बहुत सारे रिएक्शंस हैं। तो हम इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो आइए हम अपने फर्स्ट रिएक्शन डिस्कस करते हैं जिसका नाम है nitration. हम nitration reaction अभी पढ़ेंगे। nitration में क्या होगा, बेंजीन रिंग होगी प्लस एक रिएजेंट यूज होगा। इस रिएजेंट को आप ध्यान दें, concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4। ये रिएजेंट आपको अब याद रखना होगा कि concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4 अगर दिया हो बेंजीन रिंग के आगे तो electrophilic substitution reaction होगा। और इसमें जो इलेक्ट्रोफाइल होगा वो होगा इलेक्ट्रोफाइल हमारा NO2 प्लस। ये NO2 प्लस कैसे आया मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा आपको, बट बिफोर दैट आप इतना ध्यान कि ये इलेक्ट्रोफाइल जो होगा NO2 प्लस होगा। और इलेक्ट्रोफिलिक में आपको अभी मैंने बताया ऊपर कि एक इलेक्ट्रोफाइल आएगा, बेंजीन रिंग पर अटैक करेगा और ऐड हो जाएगा। ये उसकी बकायदा मैंने मैकेनिज्म बताई, बट इसकी यूज करने की जरूरत नहीं है जब तक आपको क्वेश्चन में न कहा हुआ हो। आप डायरेक्ट इलेक्ट्रोफाइल ऐड कर दें, इलेक्ट्रोफाइल गिवन हो, आपको पता चल गया कि इलेक्ट्रोफाइल कौन है, डायरेक्ट ऐड कर दें आप। और अगर क्वेश्चन में मैकेनिज्म कहा गया तो आप मैकेनिज्म से भी बना सकते हैं, बट अगर मैकेनिज्म नहीं किया गया तो जबरदस्ती टाइम पास करने की कोई जरूरत नहीं है।
अब हमारा क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल आके ऐड हो जाएगा। हमने यहां पर इलेक्ट्रोफाइल ऐड कर दिया NO2। तो जी ये कंपाउंड हमारा बना वो है नाइट्रोबेंजीन। ये क्या है हमारा, ये है हमारा नाइट्रोबेंजीन। अब बात आती है कि इलेक्ट्रोफाइल ये आया कैसे। तो हमने क्या लिया, H N O three, H N O three हमने ले लिया plus concentrated H two S O four, ये हो गया हमारा concentrated H two S O four. अब आप मुझे बताइए इन दोनों में स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है? एसिड तो दोनों ही है, एक H N O three and H two S O four. Strong acid कौन सा है? स्ट्रॉन्ग एसिड है एच टू एस ओ फोर, ये है स्ट्रॉन्ग एसिड। इन दोनों में स्ट्रॉन्ग एसिड है मतलब ये H प्लस डोनेट करेगा। एच टू एस ओ फोर है तो ये H plus and H S O four minus में टूटेगा सॉल्यूशन में। तो ये जो H प्लस है इस OH पर अटैक करेगा। जैसा मैंने आपको सब्स्टिट्यूशन बताया था कि जब भी एक इलेक्ट्रोफाइल होगा वो लोन पेयर पर हमेशा अटैक करेगा। ये H प्लस क्या है, एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह है। तो अब ये जो H प्लस है इस OH पर अटैक करेगा, इसके लोन पेयर पर, तो कुछ इस तरह का हमारा फॉर्म होगा। H O, एक H ऐड हो गया तो इसमें प्लस चार्ज आएगा, डबल बॉन्ड हो एंड ये ऑक्सीजन। अब मैंने आपको बताया था कि जब भी एच टू और प्लस चार्ज आए तो ये हमेशा निकल जाता है। और मैंने अभी अभी बताया आपको कि जब भी एक बॉन्ड टूटता है तो एक साइड पॉजिटिव होगा, एक साइड नेगेटिव होगा। हेट्रोलाइटिक क्लीवेज हो रहा है। हेट्रोलाइटिक क्लीवेज में अगर हम एक साइड एरो जिधर ले जा रहे हैं उधर नेगेटिव होगा, उसके अपोजिट साइड पॉजिटिव होगा। तो ये तो पॉजिटिव नेगेटिव मिलके न्यूट्रल हो जाएगा, मतलब ये एच टू हो जाएगा। प्लस अब इसके पास तो एन ओ टू है और एन ओ टू है तो प्लस चार्ज आया, क्योंकि ये जब इलेक्ट्रॉन पेयर लेकर इधर गया तो इस पर माइनस चार्ज आया, इस पर प्लस चार्ज आया, तो ये एन ओ टू प्लस आया। ये हमारा एन ओ टू प्लस आया और यही हमारा क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। ये है हमारा फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल।
आप बस इतना याद रखें कि concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4 अगर गिवन है तो हमारा नाइट्रोबेंजीन फॉर्म होगा और उसमें इलेक्ट्रोफाइल कौन होगा? इलेक्ट्रोफाइल होगा हमारा NO2 प्लस। ये है हमारी nitration reaction. यहां पर जो कंसंट्रेटेड HNO3 जो हमने nitration ऑफ बेंजीन में लिया था plus concentrated of H2SO4 जो हमने लिया, इस मिक्सचर को हम नाइट्रेटिंग मिक्सचर बोलते हैं। हो सकता है आपको एग्जांपल में ये रिएजेंट न देकर ये कह दिया जाए कि what will be our product on reaction of benzene with nitrating reagent. तो आपको पता होना चाहिए कि नाइट्रेटिंग रिएजेंट हम किसे बोलते हैं। नाइट्रेटिंग रिएजेंट हम इन्हीं को बोलते हैं, concentrated H2SO4 plus concentrated HNO3। और जो इलेक्ट्रोफाइल हमारा बनेगा वो क्या बनेगा? NO2 प्लस, जिसे हम नाइट्रोनियम आयन बोलते हैं। अब हम सेकेंड रिएक्शन अपना पढ़ते हैं, nitrosoation reaction. Nitrosoation, I know आपके हो सकते हैं एनसीईआरटी में ये सारी गिवन ना हो, बट ये एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन होती है और जब इनका मैकेनिज्म सेम ही है तो एक दो एक्स्ट्रा पढ़ने में भी हमारी कोई बुराई नहीं है। इन दिस केस अगेन आपको एक बेंजीन रिंग गिवन होगा, प्लस इसमें जो रिएजेंट होगा वो होगा NaNO2 plus HCl, NaNO2 plus HCl। और यहां पर जो फॉर्म होगा वो NO ऐड होगा, नॉट NO2। यहां पर क्या होगा? NO फॉर्म होगा। इसको हम नाइट्रोसोबेंजीन बोलते हैं, इसको हम नाइट्रोसोबेंजीन बोलते हैं। और जो इलेक्ट्रोफाइल होता है NO प्लस होता है, जिसे हम नाइट्रोसोनियम आयन बोलते हैं, नाइट्रोसोनियम आयन। अब इसमें भी हम formation of nitrosonium that is electrophile को हम चेक कर लेते हैं क्यों आया ये या फिर कैसे आया। आप बताएं, NaNO2 है प्लस हमने HCl डाल रखा है, ठीक।
तो ये हमने NaNO2 प्लस HCl में जब 2 मोल्स ऑफ HCl डाला तो ये NaCl फॉर्म होगा प्लस एक H2O निकलेगा plus nitrosonium ion which is our electrophile generate होगा। ये है हमारी नाइट्रोसोनियम आयन। अब हम फर्दर आगे बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट है हमारा रिएक्शन वह है क्लोरिनेशन। इसको हम क्लोरिनेशन भी नाम दे सकते हैं या फिर हम इसे इन जनरल halogenation नाम दे दें। halogenation, halogenation तब होता है जब कोई भी आपको हैलोजन ग्रुप्स गिवन हो लाइक Br2, Cl2 या I2 in the presence of any Lewis acid, any Lewis acid, कोई भी लुईस एसिड के प्रेजेंस में अगर हैलोजन्स हो तो halogenation reaction होगा और एक हैलोजन जाके ऐड होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर बेंजीन रिंग है और Cl2 गिवन है तो एक AlCl3 आपको पता है कि एक लुईस एसिड है, तो ये क्लोरीन जो है Cl and Cl, AlCl3 एक लुईस एसिड है और इसके पास क्या है, लोन पेयर है। ये लोन पेयर अपना इसको डोनेट करेगा और इधर से ये टूट जाएगा, तो यहां से Cl plus plus AlCl4 minus form होगा। यहां पर जो इलेक्ट्रोफाइल होगा हमारा क्या होगा, Cl प्लस होगा। तो Cl प्लस हम क्या करें, बेंजीन रिंग पर ऐड कर दें, तो ये हमारी क्लोरिनेशन रिएक्शन हो जाएगी। अगर हम यहाँ पे ब्रोमीन यूज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर हम यही benzene ring plus Br2 in the presence of FeBr3 करें तो अगेन halogenation रिएक्शन होगा, बट यहां पर ब्रोमीन है इसलिए यहां पर जाके ब्रोमीन ऐड होगा। तो ये हमारे लिए कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, ब्रोमिनेशन रिएक्शन हो जाएगी, ये हो जाएगी ब्रोमिनेशन। क्या बात समझ में आई? तो हमने क्या क्या पढ़ा, हमने पढ़ा अभी nitration, nitrosoation and halogenation. Halogenation में हमने दो डिस्कस किया, एक क्लोरिनेशन एंड दूसरा ब्रोमिनेशन।
अब आइए हम अपनी नेक्स्ट reaction पढ़ते हैं, जो है हमारा sulphonation एंड डीसल्फोनेशन। sulphonation मतलब जब हम उस पर sulphonation कराएंगे, एस ओ थ्री एच का एडिशन होगा, सब्सटीट्यूशन, और डीसल्फोनेशन जब एस ओ थ्री एच को हम हटा देंगे। हम दोनों ही डिस्कस करेंगे क्योंकि इसमें दोनों ही यूज होता है। अगेन एक बेंजीन रिंग प्लस इसमें जो रिएजेंट होता है वो होता है कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर। जी हाँ, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, और फिर आफ्टर सब्सटीट्यूशन जो हमें प्रोडक्ट मिलता है वो होता है S O three H. Concentrated H two S O four से हमने reaction किया है बेंजीन की, और एडिशन सब्सटीट्यूशन किसका हुआ, एस ओ थ्री एच का। आइए देखते हैं कैसे। In this case concentrated H two S O four जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो होता है एस ओ एंड ये आपका हो जाएगा ओ माइनस एंड प्लस। ये होती है हमारी इलेक्ट्रोफाइल। जब हम इसका reaction कराते हैं तो आपको भी पता है कि इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा, डबल बॉन्ड टूटेगा। अभी हमने इसका मैकेनिज्म पढ़ा था इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का। तो ये जो एस ओ थ्री माइनस आएगा या फिर एस ओ थ्री हम अभी लिख लेते हैं, एक मिनट रुक जाइए, ये ओ माइनस और यहाँ पर प्लस, ये प्लस चार्ज जो है अटैक करेगा और ये बॉन्ड टूट जाएगा। ये डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड तो एग्जैक्टली सेम रहे। ये इलेक्ट्रोफाइल जो आया प्लस चार्ज यहाँ पर आके ऐड हुआ, यहाँ पर माइनस था इसमें एडिशन हो गया, यहाँ पर प्लस आया, ये हो गया हमारा ओ माइनस आएगा, ये ओ माइनस आया। यहाँ पर अभी भी एक क्या है, हाइड्रोजन है। फर्दर इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे हम एग्जैक्टली मैकेनिज्म की तरह। जब हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे तो कुछ इस तरह से बनता जाएगा, ओ माइनस एच। फर्दर जब हम इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे तो अब ये इधर टूटेगा तो डबल बॉन्ड यहाँ, यहाँ, ये माइनस, ये हाइड्रोजन और ये हमारा ओ माइनस। अब क्या होगा, अब ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा। जब इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा तो इसमें माइनस चार्ज आएगा, सॉरी यहाँ पर प्लस होगा, ये माइनस चार्ज होगा तो माइनस प्लस मिलके बॉन्ड बना लेंगे। तो ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट हो। जब ये हाइड्रोजन यहाँ से निकलेगा तो ये H प्लस निकलेगा और सेम यही H प्लस इस पर जाके अटैक कर देगा O माइनस पर। तो फाइनल में जो हमारा एडिशन होगा वो SO3H इस तरह से फॉर्म होगा। ये जब H प्लस निकला, H प्लस जब निकला तो इसके पास O माइनस था, ये H प्लस जैसे ही निकला अगेन इस O माइनस पर अटैक कर दिया और ये SO3H फॉर्म हुआ। ये है हमारी sulphonation reaction. इसमें हमने क्या किया, हमने किया कंसंट्रेटेड H2SO4 के reaction हमने बेंजीन से कराई, इलेक्ट्रोफाइल हमारा SO3 था, SO3H फॉर्म हुआ, विथ मैकेनिज्म मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब ये ध्यान दें कि ये सेम हाइड्रोजन ही आके यहां पर O माइनस पर लग जाता है। ये हो गई हमारी sulphonation. अगर यही हमें डीसल्फोनेशन कराना हो, मतलब SO3H को अगर हटाना हो, तो हम इसको बॉयल करते हैं H2O, बॉइलिंग विथ H2O, तो ये जो SO3H है वो सब्स्टिट्यूट हो जाता है एंड अगेन हाइड्रोजन हमारा मिल जाता है। मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग हमें मिल जाता है। ये है हमारी डीसल्फोनेशन reaction, ये है हमारी डीसल्फोनेशन reaction. अब जो हमारी नेक्स्ट reaction आती है वो है friedel craft alkylation. अब हमें पढ़ने जा रहे हैं friedel craft alkylation. Alkylation मतलब एक अल्काइल ग्रुप का एडिशन होगा। बेंजीन कोई भी अल्काइल ग्रुप हम ले लेते हैं, लेट से सी एच थ्री हमने सी एल ले लिया, in the presence of A L C L three. A L C L three मतलब लुईस एसिड। अभी आपको बताया था मैं कि C H three C L plus A L C L three अगर कहीं दिखा तो ये क्लोरीन इसके इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देगा और C H three plus plus A L C L four minus form होगा। क्लोरिनेशन में हमने पढ़ा था, उसमें दोनों ही क्लोरीन थे, तो एक क्लोरीन जब चला गया तो एक क्लोरीन में पॉजिटिव आया। यहाँ पर सिर्फ एक क्लोरीन है तो ये क्लोरीन तो चला गया A L C L four minus के फॉर्म में, अब बचा सी एच थ्री तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, मतलब ये क्या बन गया, इलेक्ट्रोफाइल। अब ये इलेक्ट्रोफाइल क्या होगा, इस पर लग जाएगा सी एच थ्री, जो हमारा कंपाउंड बनेगा वो क्या बनेगा, टॉल्यूइन। इसको कॉमन नेम होता है टॉल्यूइन। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट reaction आती है। अब इसमें आप देखें कि C H three plus carbocation बन रहा है, इसमें बेसिकली रीअरेंजमेंट होता है, रीअरेंजमेंट होता है और प्रोडक्ट हम जैसा सोचते हैं वैसा ना फॉर्म होकर कुछ और ही फॉर्म होता है। ये हमारी बेंजीन रिंग है plus C H three C H two C H two and C L, ये हमारा एक कोई कंपाउंड है, मतलब प्रोपाइल क्लोराइड है, in the presence of A L C L three हमें reaction कराना है। ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। इसमें बेसिकली एक रीजनिंग टाइप का बन जाता है कि ये जो प्रोडक्ट होता है ये क्यूमीन क्यों फॉर्म होता है, इस प्रोडक्ट को हम क्यूमीन बोलते हैं, जबकि फॉर्म अगर हम डायरेक्ट बेसिस पर करें तो ये प्लस चार्ज आएगा, ये माइनस आएगा, तो ये C H two, C H two and C H three बनना चाहिए था, बट ऐसा ना हो कि क्यूमीन बन रहा है। क्यों क्यूमीन बन रहा है? तो बात ये है, ये हमारा नहीं बनता है। C H three C H two C H two and C L plus A L C L three जो गिवन है आपको, ये A L C L three C L को अगेन वही होगा डोनेशन ऑफ दिस, ये डोनेट कर देगा, निकल जाएगा। यहाँ पर C H three C H two C H two plus आएगा plus A L C L four minus. अब इस कार्बोकैटायन का क्या होगा, इस कार्बोकैटायन की रीअरेंजमेंट होती है, रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायंस जो हैं वो कहीं भी अगर इंटरमीडिएट के फॉर्म होते हैं तो अपने आप को रीअरेंज कर लेते हैं, मतलब वो लेस स्टेबल से मोर स्टेबल चले जाते हैं। आप मुझे बताएं कि अगर हम इस C H three C H two और सी एच टू प्लस की बात करें तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं?
ये है हमारा अल्फा कार्बन और ये है होगा हमारा बीटा कार्बन। अल्फा कार्बन पे दो हाइड्रोजन अटैच्ड है, मतलब ये अल्फा हाइड्रोजन कितने होंगे, टू होंगे। एक बात। दूसरी बात, अगर हम इसके रीअरेंजमेंट करा दें कार्बोकैटायन की, अगर हम इसके रीअरेंजमेंट करा दें, रीअरेंजमेंट कैसे होता है, ये सी एच थ्री है, ये सी एच है, ये एच है और ये सी एच टू है और ये प्लस है। तो रीअरेंजमेंट में क्या होता है, वन कॉमा टू हाइड्राइड शिफ्ट होती है। ये वन है, ये टू है, टू से हाइड्राइड शिफ्ट होता है वन पर और टू पर आता है पॉजिटिव चार्ज। मतलब ये हाइड्राइड जो यहां से निकलेगा, ये माइनस आएगा, ये प्लस आएगा, तो इस पे प्लस चार्ज आ गया, ये माइनस निकल गया, ये माइनस जैसे ही निकला ये हाइड्रोजन यहां पर अटैक कर देगा, तो ये प्लस से न्यूट्रल हो गया, मतलब ये C H three C H plus C H three बन गया, क्योंकि ये हाइड्रोजन जो यहां पर जब के अटैक हुआ तो सी एच टू था प्लस एक हाइड्रोजन जब आया तो सी एच थ्री हो गया। तो एक्चुअल में ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल हुआ। अब इसमें देख लेते हैं कि ये स्टेबिलिटी गेन किया कि नहीं किया। अगर हम यहां पर अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो ये भी अल्फा कार्बन है, ये भी अल्फा कार्बन है, दोनों ही अल्फा कार्बन है, तो दोनों ही हाइड्रोजन को हम काउंट करेंगे तो थ्री प्लस थ्री कितने हाइड्रोजन हुए, अल्फा हाइड्रोजन सिक्स। इनिशियली थे अल्फा हाइड्रोजन टू, फाइनली हुए सिक्स, स्टेबिलिटी बढ़ी, एंड सिंस स्टेबिलिटी बढ़ी ये रीअरेंजमेंट पॉसिबल होगा। कुछ ऐसे भी रिएक्शंस होंगे जिसमें रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं होगा, तो उसमें हम रीअरेंजमेंट नहीं कराएंगे। हम रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन तभी कराएंगे जब स्टेबिलिटी हमारे कार्बोकैटायन की बढ़े। इसमें अल्फा हाइड्रोजन टू थे, फर्दर जब हमने रीअरेंजमेंट कराया तो अल्फा हाइड्रोजन सिक्स हो गए, मतलब, मतलब यहां पर क्या हुआ, स्टेबिलिटी बढ़ी, और स्टेबिलिटी बढ़ी तो ये हमारा रीअरेंजमेंट पॉसिबल होगा। अब जो ये इलेक्ट्रोफाइल है सी एच प्लस, यही यहां पर अटैक करेगा, benzene ring plus C H three, C H three और इस पे प्लस चार्ज है। जब ये प्लस चार्ज इलेक्ट्रोफाइल इस पर अटैक करेगा तो हमारा क्यूमीन फॉर्म होगा।
ये हुआ हमारा क्यूमिन फॉर्मेशन। इसलिए ये reaction जो है इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि हम जो एक्सपेक्ट करते हैं कि प्रोडक्ट हमारा बने वो ना बन के रीअरेंज ऑफ कार्बोकैटायन की वजह से क्यूमीन फॉर्म हो जाता है। इसका कॉमन नेम क्यूमीन है। एक और एग्जांपल मैं कराता हूं आपको, ताकि ये आपको friedel craft alkylation आपको आना चाहिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होता है। आइए एग्जांपल देख लेते हैं एक और, इसमें थोड़ा अच्छे से किया जाएगा। ये C H three C H C H three C H two C L plus A L C L three Lewis acid. Lewis acid इसीलिए दिया ही जाता है ताकि ये कार्बोकैटायन फॉर्म हो। लुईस एसिड ही सी एल को ले जाएगा और जैसे ही सी एल यहां से निकलेगा ये कार्बोकैटायन फॉर्म हो जाएगा। और आप याद रखें, रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन पॉसिबल तभी होता है जब स्टेबिलिटी उसकी बढ़े। अगर एक रीअरेंज करने पर स्टेबिलिटी घटती है तो हम उस रीअरेंजमेंट को गलत मानेंगे और उसको रीअरेंज नहीं करेंगे। For example in this case, ये जो मॉलिक्यूल है C H three C H C H three C H two, जब हम इसकी reaction A L C L three से कराएंगे तो अगेन वही यहां से सी एल क्या होगा, निकल जाएगा। जब सी एल निकलेगा तो ये पॉजिटिव चार्ज आएगा, मैंने यहां पर पॉजिटिव बना दिया। अब क्या इसकी रीअरेंजमेंट पॉसिबल है? क्या इसकी रीअरेंजमेंट पॉसिबल है? एक बार रीअरेंज करके देखते हैं। ये वन है, ये टू है, one comma two hydride shift, one comma two hydride shift हमने किया, मतलब सी एच थ्री सी, यहाँ पर जो हाइड्रोजन है मैं उसी को यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ, अभी मैंने शिफ्टिंग की नहीं है। यहाँ पर सी एच टू प्लस है, ये वन है, ये टू है। ये जो हाइड्राइड आयन होगा ये हाइड्राइड निकलेगा यहाँ से, ये सिंगल बॉन्ड टूट रहा है, एरो इधर जा रहा है, मतलब इसके पास माइनस आएगा, इसके पास प्लस आएगा, और ये माइनस जो है इस पर अटैक करेगा।
तो जब ये माइनस इस पर अटैक करेगा तो ये माइनस प्लस मिलके एक बॉन्ड बना लेंगे, तो ये C H three C, C H three यहां पर प्लस आएगा, यहां पर कितना है प्लस सी एच थ्री हो जाएगा, क्योंकि यहां पर प्लस आया ये निकला तो, और यहां पर ये गया तो ये प्लस हट गया, ये न्यूट्रल हो गया। अब अगर हम यहां पर अल्फा हाइड्रोजन की अगर काउंटिंग करते हैं, जब ये हमारा एक इलेक्ट्रोफाइल था तो अल्फा कार्बन सिर्फ एक सिर्फ यही था, क्योंकि इस कार्बन से डायरेक्टली अटैच्ड सिर्फ यही कार्बन है, और ये सारे तो बीटा कार्बन होते हैं, तो हमें बीटा कार्बन से मतलब नहीं होता है, हमें सिर्फ alpha carbon and alpha hydrogen से मतलब होता है। मतलब यहां पर अल्फा हाइड्रोजन सिर्फ वन होते हैं। बट आप देखिए अब रीअरेंजमेंट के बाद इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नाइन हो गया, मोस्ट स्टेबल हो गया ये। तीन यहां, तीन यहां एंड तीन यहां, टोटल नाइन अल्फा हाइड्रोजन हो गए। मतलब ये रीअरेंजमेंट क्या है, करेक्ट है। और रीअरेंजमेंट अगर हुआ तो जो इलेक्ट्रोफाइल अब हमारा बना आफ्टर रीअरेंजमेंट, यही रिएक्शन करेगा बेंजीन से। तो ये बेंजीन है हमारी, ये कार्बन और इससे सी एच थ्री, तीन सी एच थ्री ऐड है, तो ये हमारा क्या होगा, प्रोडक्ट फॉर्म होगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन कैसे हो रहा है। एक बार फिर एक्सप्लेन कर देता हूं मैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो कार्बोकैटायन बना है उसे बना लें। इसमें क्या बना, C H three C H C H two plus और इस कार्बन से सी एच थ्री अटैच्ड है। ये एज यूजुअल जैसा बनना चाहिए था, on the basis of this given reagents हमने वो बना लिया। अब इलेक्ट्रोफाइल मतलब जो कार्बोकैटायन बना है प्लस चार्ज, इसकी रीअरेंजमेंट होती है। वन कॉमा टू हाइड्राइड शिफ्ट हम करेंगे, वन टू हाइड्राइड हाइड्रोजन को हम वन पर लाएंगे और वन के पॉजिटिव चार्ज को टू पर ले जाएंगे। यहां पर प्लस आ जाएगा, यहां पर सी एच थ्री है ही। अब ये हाइड्रोजन जब इससे अटैच हुआ तो ये पहले सी एच टू था, अब ये सी एच थ्री हो गया। ये इलेक्ट्रोफाइल होगा हमारा। इसे हम रीअरेंजमेंट बोलते हैं, रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन।
एक और बढ़िया एग्जांपल कराता हूं आपको, ताकि आपको ये पता चले कि कुछ ऐसे भी केसेस बनेंगे जिसमें रीअरेंजमेंट नहीं होगा। आइए देखते हैं। ये हमारी benzene ring plus C H three C H two C H two C H C H three and C L. ये है हमारी कोई कंपाउंड गिवन है। In the presence of A L C L three हमें प्रोडक्ट बनाना है कि क्या बनेगा। एज यूजुअल जैसे मैंने आपको बताया, फर्स्ट ऑफ ऑल हम कार्बोकैटायन बनाएंगे। A L C L three जो इस सी एल को लेके निकल लेगा, तो ये C H three C H two C H two C H C H three और यहाँ पर क्या होगा, प्लस चार्ज होगा। अब देखते हैं कि इसमें रीअरेंजमेंट होगा कि नहीं होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल काउंट करते हैं कि इस पर अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं। अल्फा कार्बन ये है और ये है, ये है एक अल्फा कार्बन और ये है एक अल्फा कार्बन। इसके दो हाइड्रोजन है, इसके तीन हाइड्रोजन है, मतलब टोटल पांच अल्फा हाइड्रोजन है। अब रीअरेंजमेंट कराते हैं। बिफोर रीअरेंजमेंट हम नंबरिंग कर लेते हैं। C H two C H H C H C H three और यहाँ पर प्लस चार्ज है जो मैंने बताया यहाँ पर बना दिया। अब one two one comma two hydride shift करेंगे हम। टू से हाइड्राइड वन पर जाएगा और टू पर क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो ये यहाँ पर आया सी एच टू और इस सी एच थ्री को मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। ये रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन हुआ। अब पता है कि यहाँ पर अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं। This one is alpha carbon and this one is alpha carbon. दो इसके पास है, दो इसके पास है, टोटल अल्फा हाइड्रोजन चार है। इनिशियली फोर फाइव थे alpha hydrogen, finally after rearrangement four हो गए, मतलब नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन घटे हैं, इसका मतलब स्टेबिलिटी घटी है। और अगर स्टेबिलिटी घटी है तो ये रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं है, ये नहीं होगा। मतलब ये एक्चुअल में जो इलेक्ट्रोफाइल होगा वो हमारा यही होगा और जो प्रोडक्ट बनेगा हमारा बेंजीन रिंग पर हम इलेक्ट्रोफाइल ऐड कर दें, ये है हमारा सी एच, इससे हमारा एक सी एच थ्री ऐड है और फर्दर इससे C H two, C H two and C H three added है। ये हमारा प्रोडक्ट बनेगा।
तो मैंने आपको तीन एग्जाम्पल लिए हैं, दो में रीअरेंजमेंट पॉसिबल था, आफ्टर रीअरेंजमेंट हमने देखा स्टेबिलिटी बढ़ रही है, हमने उसको माना कि हाँ ये करेक्ट है, बिल्कुल रीअरेंजमेंट 110% होगा। एक मैंने एग्जाम्पल ऐसा भी लिया जिसमें रीअरेंजमेंट ना हो, इनिशियली अल्फा हाइड्रोजन 5 थे, फाइनली 4 हुए, स्टेबिलिटी घटी, स्टेबिलिटी घटी तो घटना हमारे लिए अच्छा नहीं होता है, इसका मतलब ये रीअरेंजमेंट नहीं होगा और इनिशियली जो कार्बोकैटायन हमारा बना था वही इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करेगा और वही जाके ऐड होगा बेंजीन रिंग से। तो ये थी हमारी friedel craft alkylation reaction. अब जो लास्ट है, आई थिंक लास्ट जो है हमारी रिएक्शन वो है friedel craft acylation. अब जो हमारी लास्ट रिएक्शन है वो है हमारी friedel craft acylation. Friedel craft acylation, इसमें क्या होगा, इसमें होगा कि बेंजीन रिंग तो आपको गिवन होगा ही, प्लस इससे पहले जो हमारा हेलो एल्केन होता था वहां पर हेलो एल्केन ना के एक एसिड हेलाइड होगा R C O C L in the presence of again एक लुईस एसिड होगा एल सी एल थ्री, जिससे कि ये सी एल को निकाल सके और इलेक्ट्रोफाइल जो हो आर सी ओ प्लस बन सके। ये अगेन सी एल यहां से निकल जाएगा लुईस एसिड के साथ, तो ये आर सी ओ प्लस ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करेगा और यही जाके इसमें ऐड हो जाएगा सी ओ आर। ये एक हमारा क्या बना, कीटोन बना, if R not equal to H. ये कीटोन एल्डिहाइड कीटोन ऑल्दो हमारा ये जो है सेकेंड टर्म में जो है सिलेबस इस बार के उसमें है, बट रिएक्शन एग्जैक्टली सेम है, इसीलिए मैं यहां पर बता दिया, क्योंकि अगर मैं वहां पर बताता तो फिर आपको ये समझ में नहीं आता, इसलिए मैं यहां पर बताना ज्यादा इंपॉर्टेंट समझा। एक एग्जांपल देख लेते हैं। This is benzene plus this is C H three C O C L, हमने एक लुईस एसिड लिया, सी एल यहाँ से निकल जाएगा तो C H three C O plus हमारा इलेक्ट्रोफाइल बनेगा और यही इस पे जाकर ऐड हो जाएगा, तो सी ओ सी एच थ्री हमारा प्रोडक्ट बनेगा। इसमें कोई रीअरेंजमेंट वगैरह नहीं होती है, रीअरेंजमेंट सिर्फ और सिर्फ friedel craft alkylation में होता है। आप इस बात को ध्यान दें, सिर्फ उसी को याद रखें, बाकी सब आपका ठीक रहेगा, बाकी सब आपका नॉर्मल है। बात समझ में आई? अगर समझ में आई तो एक दो और एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लीजिए एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि ये बेंजीन है प्लस एक बेंजीन से सी ओ बी आर आपको गिवन है, अगेन A L C L three या A L B R three या फिर आप F E B R three भी ले सकते हैं। ये हमारा एक लुईस एसिड की तरह काम करेगा। ये ब्रोमीन अगेन यहाँ से निकलेगा और जो इलेक्ट्रोफाइल होगा हमारा वो होगा सी ओ प्लस, मतलब ये इलेक्ट्रोफाइल अब बेंजीन से ऐड होगा और इस बेंजीन से सी ओ एक और बेंजीन रिंग एडेड होगा, ये प्रोडक्ट बनेगा हमारा। बात समझ में आई? इसके बाद भी फर्दर रिएक्शंस कराए जाते हैं। अगर हम इसको रिडक्शन करा दें L I L H four से तो ये एक एल्कोहल बना लेगा और फिर एल्कोहल का भी आगे रिएक्शंस होती हैं Z N C L two plus H C L से, जो एक पेस्ट भी होता है, बट वो अभी हमारे सिलेबस में नहीं है, तो हम यहीं पर इसको रोकेंगे। तो यहाँ पर जो बेसिक रिएक्शंस हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के, वो मैंने आपको बताया। अगर आप NCERT में देखेंगे वो तो डायरेक्टली कुछ ऐसे compounds, let's say this is chlorine, first of all पहले से ही एडेड है, पहले से ये सब्स्टिट्यूटेड है। अभी तक हमने जितने भी रिएक्शन कराए 6-7, उसमें इस बेंजीन रिंग पर कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं था। NCERT में अगर आप देखेंगे तो उसमें क्लोरीन होगा, ब्रोमीन होगा और भी 2-3 ग्रुप्स होंगे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस में, प्लस कोई एक इलेक्ट्रोफाइल का रिएक्शन कराएँगे मान लेते हैं कि C H three C L in the presence of A L C L three है, कार्बोकैटायन हमारा बनेगा सी एच थ्री प्लस। और इसमें आप जब देखेंगे तो दो प्रोडक्ट बन रहे होंगे, एक इसके ऑर्थो पर सी एच थ्री लग जाए, प्लस दूसरा क्या पॉसिबिलिटी है, इसके पैरा पर सी एच थ्री लग जाए। हमें यही पढ़ना है कि ये ऑर्थो और पैरा पर क्यों लगता है, इस पोजीशन पर क्यों नहीं लगता, और कौन-कौन से ग्रुप्स होंगे जो इस पोजीशन पे भी जो आने वाला इलेक्ट्रोफाइल होगा उसको ऐड कराएँगे। तो इन सारे क्वेश्चंस का जो आंसर होगा हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जिसमें हम एक्टिवेटिंग एंड डीएक्टिवेटिंग ग्रुप, जो बेंजीन रिंग की जो रेट है या फिर जो रिएक्शन है उसको एक्टिवेट करते हैं और डीएक्टिवेट करते हैं, मतलब उसकी जो है स्टेबिलिटी बढ़ाते हैं, घटाते हैं, कब वो मेटा पर पोजीशन पर ऐड कराते हैं इलेक्ट्रोफाइल को, कब उसको ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर लगाते हैं, इन सारी चीजों का हम जो है आंसर अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। Till that thank you so much, मिलते हैं अगले लेक्चर में।